हमास पर किये जा रहे है इसराइली हमलों को रोकने के लिए विश्रू में कई जगा विरोध प्रदशन हुए और अमेरिका ने भी इसराइल से हमले रोकने के लिए कहा लेकिन वो किसी की सुनने को तयार नहीं है इसको लेकर हमास सहित इसराइल के अन आलोचको का कहना है कि इसराइली प्रदान मंतरी बेंजमीन नेतन्याहु अपनी कुर्सी बचाने के लिए युद्ध जारी रखे हुए है आलोचको का कहना है कि नेतन्याहूं को लगता है कि युद्ध खत्म करने से उनका राजनीतिक पतन हो सकता है या उन्हें जेल जाना पर सकता है अब इस्राइल को समर्थन करने वाले अमेरिका के राजश्पती जो बाइडन ने भी कुछ ऐसी ही बात बोली है जो अभी तक इस्राइल के आलोचक कहते आये हैं बाइडन ने कहा कि लोगों के पास ये सोचने के लिए कई कारण है कि नतन्याहू सत्ता में बने रहने के लिए गाजा में युद्ध को आगे बढ़ा रहे हैं हाला कि बाद में उन्होंने अपने बयान को घुमाते हुए कहा कि उन्हें व्यक्तिकत रूप से नहीं लगता कि नतन्याहू राजनीती कर रहे हैं उन्होंने कहा कि नतन्याहू हमास में बंदक बनाए गए बंदियों की रिहाई के लिए कुछ भी करने को तैयार है बाइडन ने इस्राइल से ये भी कहा ति एक ऐसे व्यक्ति के रूप में जिसकी इस्राइल के प्रति आजिवन प्रति बदिता रही है ऐसे बिक्ति के रूप में जिसने इरान दोरा हमला किये जाने पर सीधे इसराइल के रक्षा के लिए अमेरिकी सेना भेजी थी मैं आपसे एक कदम पीछे हटने के लिए कहता हूँ सोचे कि अगर ये मौका चला गया तो क्या होगा हम इस मौके को नहीं खो सकते ये युद समाप्त होने और उससे आगे बढ़ने का समय है उनका इशारा था कि अब इसराइल को युद समाप्त कर वहां आने वाले चुनाव को देखना चाहिए अमेरिकी राज़पती ने इसराइल में उन लोगों से भी अपने रुख पर पुनर विचार करने को कहा कि जो लंबे समय से युद की वकालत कर रहे है इस बीच बाइडन ने युद विराम और बंदगों की रिहाई के लिए तीन चरणों वाला प्रस्ताव भी पेश किया है इसमें गाज़ा में युद विराम के बदले हमास द्वारा पकड़े गए इसराइली बंदगों को रिहा करना शामिल है इसमें पहले चरण में छे हफ़ते का पूंड युद विराम लागू किया जाएगा इस दोरान इसराइली सेना गाज़ा से हट जाएगी और दोनों एक दूसरे के बंदगों को रिहा करेंगे दूसरे चरण में दुश्मनी को अस्थाई रूप से खत्म करने के लिए शर्ते तैह होंगी जिसमें हमास और इसराइल के बीच बाचीच शुरू होगी तीसरे चरण में गाज़ा के लिए बड़े पैमाने पर पुनर निर्मार योजनार शुरू की जाएगी आपको बता दे कि नितन्याहू पर गाज़ा में युद्ध रोकने का दबाव बढ़ रहा है इस बीच नितन्याहू सरकार में गढ़बंदन सहयोगी उन्हें अलग धमकी दे रहे हैं कि यदि प्रधान मंत्री ने युद्ध विराम के जरीए बंदकों की डील की तो वो सरकार गिरा देंगे नितन्याहू खुद समझहोता नहीं चाहते हैं बलकि वो हमास से युद्ध जारी रखना चाहते हैं लेकिन दोतर्फा दबाव के बीच वो फस गए हैं इसराइल इस बात पर फसा हुआ है कि हमास ने समझहोते की सभी शर्ते मान ली है तो इसराइल के पास ये भी मौका नहीं है कि वो हमास पर कोई आरोप लगा कर युद्ध को खीच सके हमास खुद इसराइल पर आरोप लगा रहा है कि उसे समझहोता स्विकार करने में कोई आपत्ती नहीं है लेकिन इसराइल युद रोकने के लिए तैयार नहीं है ऐसे में अब इसराइल का अगला कदम क्या होगा ये देखना रोचक है अगर इसराइल समझोते की शर्ते नहीं मानता है तो फिर अमेरिका का रियक्शन क्या होगा इस पर भी नजने रहेंगी लेकिन एक बात साफ है कि इसराइल पर अब युद रोकने का दबाव काफी ज्यादा बढ़ गया है और दूसी तरफ उसकी सरकार जाने का डर भी बराबर बना हुआ है ऑज जढात सम्सिर अो water झाल कर्णा बाबर कि यादा बाब ऱ्यम tej तरफ तर लेकिन